दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे गुड़ खाने के ऐसे फायदों के बारे में जो हमें 10 रोगों से बचाता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। गन्ने से तैयार होने वाला गुड़ चीनी की तुलना में फायदेमंद होता है। इसमें calcium, fibre, iron, vitamin, antioxidant, anti viral, anti bacterial गुण होने से शरीर को सही मात्रा में पोषण मिलता है। आयुर्वेद के अनुसार रोजाना 5 ग्राम गुड़ का सेवन करने से पाचन तंत्र मजबूत होने के साथ immunity बढ़ती है। ऐसे ही नहीं सेलिब्रिटीज फिट रहते हैं, वो दवाइयों से परहेज करके अपनी सेहत के अनुसार गुड़ का सेवन करते हैं। तो आइए जानते हैं गुड़ खाने के 10 लाजवाब फायदे। पहले बात कर लेते हैं कि असली गुड़ की पहचान किस तरह करें। गन्ने के रस को उबालकर गुड़ तैयार किया जाता है, मगर इसमें मौजूद अशुद्धियों को निकालने के लिए इसमें कुछ रासायनिक चीज़ों को मिलाया जाता है। ऐसे में इसका रंग गहरा लाल और ब्राउन होने पर भी यह असली होता है। इसके विपरीत अगर गुड़ का रंग सफ़ेद, हल्का पीला और लाल चमकदार हो तो इसे नकली कहा जाएगा। इसके अलावा इसकी पहचान करने के लिए आप थोड़े से गुड़ को पानी में मिलाकर देख सकते हैं। अगर गुड़ नकली होगा तो इसका मिलावटी पदार्थ पानी में नीचे की ओर जम या बैठ जाएगा। इसके विपरीत असली गुड़ पानी में घुल जाएगा। तो चलिए अब जानते हैं गुड़ खाने के 10 बेहतरीन फायदों के बारे में। immunity बढ़ाए। Antioxidant, antiviral, antibacterial गुणों से भरपूर गुड़ का सेवन करने से immunity बूस्ट होने में मदद मिलती है। ऐसे में मौसमी बीमारियों के लगने का खतरा कई गुना कम रहता है। इसके साथ ही गुड़ के पाउडर को चुटकी भर हल्दी में मिलाकर खाना फायदेमंद होता है। मजबूत हड्डियां। सर्दी के दिनों में मांसपेशियों और हड्डियों में दर्द की शिकायत रहती है। ऐसे में गोंद और गुड़ के लड्डू का सेवन करना फायदेमंद होता है। इससे शरीर में गर्माहट आने के साथ मांसपेशियों और हड्डियों में मजबूती आती है। दांतों में प्लाक और बदबू करे दूर। गुड़ को सौंफ के साथ खाने से दांतों पर जमा प्लाक दूर होने के साथ बदबू आने की समस्या से छुटकारा मिलता है। साथ ही पाचन तंत्र बेहतरीन तरीके से काम करता है। मौसमी बीमारियों से बचाव। सर्दी में मौसमी बीमारियों की चपेट में आना आम बात है। ऐसे में गुड़ और तिल को मिलाकर तैयार लड्डू का सेवन करने से सर्दी, खांसी, जुकाम, मौसमी बुखार से बचाव रहता है। कब्ज से दिलाए आराम। जिन लोगों को कब्ज की परेशानी होती है उन्हें गुड़ को देसी घी में मिलाकर खाना चाहिए। इसके लिए 1 चम्मच देसी घी में गुड़ के पाउडर को मिलाकर खाएं। कुछ ही दिनों में कब्ज की समस्या दूर होकर पाचन तंत्र मजबूत होने में मदद मिलेगी। इसके अलावा गुड़, काला और सेंधा नमक मिलाकर भी सेवन किया जा सकता है। इससे कब्ज, एसिडिटी की परेशानी से जल्द ही राहत मिलेगी। जल्दी रिकवरी के लिए अक्सर कई लोगों को बीमारी से ठीक होने में समय लगता है। ऐसे में आयुर्वेद के अनुसार सौंठ और गुड़ के लड्डू बनाकर खाना फायदेमंद होता है। ये शरीर को अंदर से मजबूत करके सूजन की शिकायत से आराम दिलाता है।
बालों के लिए फायदेमंद। गुड़ और हलीम के बीजों में folic acid, calcium, protein, iron आदि उचित तत्व होते हैं। ऐसे में इनका सेवन करने से बालों को जड़ों से पोषण मिलने के साथ इससे जुड़ी परेशानियों से राहत मिलती है। इस तरह बाल लंबे, घने और डैंड्रफ फ्री होकर सुंदर मुलायम होते हैं। वजन घटाए। गुड़ में मौजूद पोषक तत्व शरीर में जमा विषैले पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करते हैं। ऐसे में पाचन तंत्र मजबूत होकर बीमारियों से बचाव रहता है, साथ ही वजन बढ़ने की परेशानी से राहत मिलती है। पीरियड्स और पीसीओडी में फायदेमंद। जिन लोगों को पीरियड्स में परेशानी होती है उस दौरान गुड़ का सेवन करना फायदेमंद होता है। यह पीरियड्स पेन से राहत दिलाने में मदद करता है, साथ ही पीसीओडी के लक्षणों को कम करने में भी फायदा मिलता है। भूख करे कंट्रोल। सर्दी के दिनों में बार बार खाने की क्रेविंग का सामना करना पड़ता है। ऐसे में गुड़ और मूंगफली से तैयार गच्चा या चिक्की खाना बेस्ट ऑप्शन है। यह खाने में टेस्टी होने के साथ भूख को शांत करने में भी मदद करती है। साथ ही बाहर का तला भुना और मसालेदार चीज़ों को खाने से बचाव करें। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का टॉपिक जिसमें हमने आपको बताया आयुर्वेद के अनुसार गुड़ खाने के फायदे और ये कैसे हमें इन 10 बीमारियों से बचाता है।